हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे Unit 5 के बारे में, जो कि हमारा 5 नंबर का है। नाम है साहित्य के विविध पहलू। इससे पहले के दोस्तों सभी यूनिट हमने देख लिए हैं और उनकी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। चैनल पर विजिट करेंगे, प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको सभी वीडियोज़ की क्रम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो आपको सभी यूनिट वहाँ पर देख लेने हैं। आज की वीडियो में हम इकाई 5 के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पे पाँचवा इकाई हम देखने वाले हैं, जिसका पहला महत्वपूर्ण पॉइंट है साहित्य की विधाएँ। भाषा शिक्षण का एक उद्देश्य साहित्य शिक्षण भी है, जो प्राय उच्चतर कक्षाओं के लिए तय किया जाता है, यानी कि टेंथ के बाद साहित्य शिक्षण बच्चों को पढ़ाया जाता है। साहित्य में सामाजिक जीवन की ये तमाम तस्वीरें संयोजित होती है, जो मानव जीवन का यथार्थ प्रस्तुत करती है। इन तस्वीरों का सकारात्मक पहलू भी होता है और नकारात्मक पहलू भी, यानी कि दोनों तरह के पहलू यहाँ पर होते हैं। अगर कहा जाए कि साहित्य समाज का आईना है तो अतिशयोक्ति न होगी। साहित्य हमारे जीवन में नाना विधि रूपों में रूपों को एक नए तरीके से प्रस्तुत करता है। जिस तरह जीवन में रंगों का वैविध्य मिलता है, उसी प्रकार साहित्य में भी वास्तविक जीवन की रंगीन छटाएं देखने को मिलती है। साहित्य की विविध विधाओं का प्रयोग, जो प्रकार हैं, उनका वर्गीकरण मुख्य दो आधार हैं। पहला है शैली और दूसरा है ऐन्द्रिक माध्यम। थोड़ा सा इनके बारे में भी जान लेते हैं। तो शैली के आधार पर साहित्य को गद्य, पद्य तथा चंपू इन तीन विधाओं में बांटा जा सकता है। गद्य के अंतर्गत कहानी, नाटक, एकांकी, निबंध, उपन्यास, आत्मकथा, जीवनी, पत्र, डायरी, रिपोर्ताज, यात्रा वृत्तांत, संस्मरण, रेखाचित्र आदि को शामिल किया जाता है। और दूसरी ओर पद्य की, पद्य के अंतर्गत प्रबंध, मुक्तक, गीत, प्रतीक तथा विभिन्न प्रकार की कविताएं, नवगीत, गजल, कविताएं आदि को शामिल किया जा सकता है। अब बात करते हैं चंपू काव्य के बारे में। तो चंपू काव्य वे हैं जिनमें गद्य व पद्य दोनों का प्रयोग होता है। चंपू काव्य बहुत कम है। हिंदी में चंपू काव्य का अभाव रहता है। पंचतंत्र व हितोपदेश जिनमें गद्य व पद्य का प्रयोग किया गया है, वे चंपू काव्य माने जा सकते हैं। अब चंपू काव्य दोस्तों हम सबने क्यों नहीं सुने हैं? क्योंकि हिंदी में हिंदी में चंपू काव्यों का अभाव होता है। और ये कहाँ मिलते हैं? ये मिलते हैं हितोपदेश पंचतंत्र में। इनमें ये देखने को मिलते हैं, जो कि हमने अभी तक नहीं पढ़े हैं। आगे देखिए, यहाँ पर देखें उद्देश्य। तो पहला है साहित्य शिक्षण के विविध तत्वों को जानना, व्याकरण विविध व्याकरण शिक्षण की उपयोगिता के शैक्षिक महत्व को समझना, विभिन्न विधाओं के संदर्भ में शिक्षण को समझना, साहित्यिक विधाओं की शिक्षण विधियों को एवं साधनों को जानना। तो यहाँ पर दोस्तों हम बिल्कुल शॉर्ट में मेन मेन पॉइंट्स को पढ़ेंगे। इनसे दोस्तों छोटे क्वेश्चन आपके पाँच नंबर का यूनिट है तो जाहिर सी बात है कि बड़ा क्वेश्चन काफ़ी कम चांसेस बनेंगे। यहाँ पर छोटे छोटे एक एक दो दो नंबर के क्वेश्चन यहाँ पर ज़्यादा बनेंगे। तो आपको सभी पॉइंट्स पर फोकस करना है और अच्छे से उन्हें याद कर लेना है, अच्छे से समझ लेना है। याद करने से ज़्यादा ज़रूरी दोस्तों यहाँ पर समझना है। समझ में अगर आपको आ जाता है तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। पांचवा है स्वरों एवं व्यंजनों के प्रयोगों की उपयोगिता को समझना। छठा है भाषा एवं भाव केंद्रित भाषिक उद्देश्यों को जानना। सातवां है मौन प्रश्न के उद्देश्यों को समझना। आठवां है पठन प्रक्रिया के सोपानों को जानना। नौवां है अक्षर बोध की विधियों को समझना। दसवां है पठन शिक्षण का विकास करने के साधन एवं विधियों को जानना। तो इस तरह से सारे जो उद्देश्य हैं आपको देख लेने हैं। यहाँ से दोस्तों इस यूनिट से जो है छोटे क्वेश्चन ज़्यादा बनने के चांसेस हैं, एक दो नंबर के। हो सकता है बड़ा क्वेश्चन आ जाए, पर रेयर का जैसे ज़्यादा चांस छोटे क्वेश्चन बनने के हैं। तो आपको एक एक पॉइंट ध्यान से देखना है और अच्छे से समझते हुए आपको पढ़ना है। अब बात कर लेते हैं ऐन्द्रिक माध्यम की दृष्टि से साहित्य दो विधाएँ हैं साहित्य की, श्रव्य और दृश्य। ऐन्द्रिक माध्यम की जो वे विधाएँ जो पढ़ी जाती हैं वे श्रव्य विधाएँ हैं तथा जो देखने के लिए हों वे दृश्य विधाएँ हैं। श्रव्य विधाओं में पद्य और गद्य सभी विधाएँ आती है। दृश्य विधाओं में रूपक नाटक के सारे प्रकार शामिल हैं। इन प्रकारों में रचनाकार नाटक, नाट्य रचना एवं इस प्रकार से करता है कि वह रंगमंच पर खेती खेली जाएगी। परंतु आज मुद्रण की सुविधा उपलब्ध होने के कारण ऐसी रचनाएँ पढ़ने के लिए भी सुलभ है। इसी प्रकार रूपक की श्रेणी में ऐसी कुछ रचनाएँ भी शामिल हो गई है जो दृश्य न होकर श्रव्य ही है, जैसे रेडियो रूपक। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सभी प्रकार के रूप दृश्य नहीं होते हैं। विद्यालयी पाठ्यचर्या को केंद्र में रखते हुए यहाँ साहित्य की मुख्यतः दो विधाओं का वर्णन किया जा जा रहा है, गद्य और पद्य। तो आप थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं। पहला है गद्य। तो यह हिंदी साहित्य की सशक्त विधा है। इसमें छंद, लय, अलंकार एवं रस आदि का निर्वाह करना आवश्यक नहीं है। गद्य शब्द गद्य धातु से बना है, जिसका अर्थ है स्पष्ट कथन, अर्थात गद्य में तथ्यों एवं विचारों को सर्वमान्य भाषा के माध्यम से ज्यों का त्यों प्रस्तुत किया जाता है। इसलिए गद्य में बुद्धि पक्ष की प्रबलता होती है। गद्य में जीवन की वास्तविकता दृष्टिगोचर होती है। गद्य के अंतर्गत निम्न विधाओं का अध्ययन किया जाता है। कहानी, नाटक, एकांकी, निबंध, रेखाचित्र, डायरी, रिपोर्ताज, जीवनी, पत्र, आत्मकथा, यात्रा, वृत्तांत, निबंध, संस्मरण। तो इन सभी विधाओं का अध्ययन गद्य के अंतर्गत होता है। इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है विशेष। एक नंबर का क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से पूछ सकता है कि किन विधाओं का अध्ययन जो है गद्य के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर पद्य। हिंदी में प्राय काव्य, कविता और पद्य को पर्याय के रूप में प्रयोग किया जाता है, परंतु इस इनमें थोड़ा भेद होता है। काव्य शब्द संस्कृत भाषा का अपना शब्द है और इस शब्द का प्रयोग साहित्य के लिए होता है। संस्कृत में काव्य साहित्य के दो भेद किए गए हैं, पद्य काव्य और गद्य काव्य। पद्य काव्य का अर्थ है छंदोबद्ध रचना कविता। पद्य से इस रूप में भिन्न होती है कि कविता छंदोबद्ध भी हो सकती है और छंदमुक्त भी। इस प्रकार प्रत्येक पद्य रचना कविता होती है, परंतु प्रत्येक कविता पद्य हो ये जरूरी नहीं है। थोड़ी कविता के बारे में अब बात कर लेते हैं। कविता मुख्यतः भाव प्रधान होती है और कविता प्रगाढ़ अनुभूतियों की सरस अभिव्यक्ति है। कविता जीवन का संपदन है, वह हृदय गति की का संगीत है। लय, ताल, स्वर, आरोह अवरोह एवं हाव भाव से युक्त कविता में संगीत की झांकी होती है। कविता गेय भी होती है, यानी कि कविता को गा भी सकते हैं और उसमें संगीत की लहर निहित होती है। कविता पढ़ने से आनंद की अनुभूति होती है। कविता में कल्पना, भावशैली एवं बुद्धि तत्व मुख्य होते हैं। कविता में सत्य की अनुभूति होती है। तो इस तरह से आप इसे समझते हुए पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा पॉइंट यहाँ पर आ जाता है कि रिपोर्ताज क्या है। रिपोर्ताज देखिए थोड़ा सा मेन पॉइंट है, इसलिए थोड़ा सा इसको क्वेश्चन टाइप में अलग से लिखा है। रिपोर्ताज आधुनिक काल की विधा है, हालांकि इसका विकास पत्रकारिता में हुआ है, मगर यह अखबारों की रिपोर्ट से किंचित अलग है। भाषा तथा मानवीय संवेदना से संपूरित दृष्टि उसे साहित्यिक विधा बनाता है। रिपोर्ट के कलात्मक और साहित्यिक रूप को रिपोर्ताज कहते हैं। रिपोर्ट के कलात्मक और साहित्यिक रूप को रिपोर्ताज कहते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर थोड़ा और इसके बारे में जाने हम तो रिपोर्ताज शिक्षण के लिए हमें रिपोर्ताज से के मुद्दे यानी विषय वस्तु को समझना होगा। हम जानते हैं कि रिपोर्ताज का फलक विस्तृत होता है, लिहाजा इसमें विषयगत विविधता मिलती है। केंद्रीय विषय की पहचान विद्यार्थी को उससे संबंधित बातों पर विचार के लिए प्रेरित करती है। यहाँ एक शिक्षक शिक्षिका को परिवेश उभारना चाहिए, यह परिवेश उनका जाना पहचाना हो सकता है तो नितांत नया भी। परिवेश में प्राय अंचल विशेष का भूगोल, भाषा, खान पान, परंपराएं आदि शामिल हो सकते हैं। अब बारी आती है पाठ की मुख्य संवेदना में आत्मसात करने की। यह रिपोर्ताज शिक्षण का सबसे अहम पहलू है। यह संवेदना ही एक अनुगूंज के रूप में रिपोर्ताज पढ़ने के बाद भी पाठक के मन में गूंजती रहती है और मानवीय दृष्टि का विकास का जरिया बनती है। इसे सामने लाने के लिए शिक्षक को संवाद के कौशल का इस्तेमाल करना चाहिए। शिल्पगत पक्षों की पहचान व उनका समुचित विवेचन इसका अगला पड़ाव है। यहाँ हम रिपोर्ताज की भाषा शैली, अंतर्कथाओं व मुहावरों, लोकोक्तियों का उद्घाटन कर सकते हैं। समग्र पाठ के बाद रिपोर्ताज के अभाव का विश्लेषण विद्यार्थियों में आलोचनात्मक दृष्टि पैदा करता है। तो इस तरह से आप रिपोर्ताज पढ़ लेंगे। थोड़ा सा निबंध के बारे में हम जान लेते हैं। निबंध शिक्षण के उद्देश्य क्या है, निबंध किस प्रकार से लिखते हैं, क्या क्या होता है, तो ये सब आप जानते हैं। थोड़ा सा निबंध शिक्षण के उद्देश्य हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो बच्चों में आदर्श वाचन की कुशलता विकसित करना, शुद्ध उच्चारण, बलाघात, यति गति, आरोह अवरोह, भाव भंगिमा आदि के प्रयोग सहित। अर्थग्रहण करते हुए तीव्र गति से मौन पठन, विषय वस्तु का केंद्रीय बोध ग्रहण करवाना, बच्चों में विषय विमर्श की कुशलता विकसित करना, शब्द भंडार में वृद्धि करना। आगे है भाषा की लाक्षणिकता, व्यंजनता आदि की समझ विकसित करना, लोकोक्तियों, मुहावरों, पर्यायवाची, विलोम शब्दों आदि की समझ व उपयोग, नवप्रयोग की कुशलता विकसित करना। तो ये सभी जो है निबंध लेखन के उद्देश्य हैं, जिनको भी आपको ध्यान से पढ़ना है। अब थोड़ा सा जीवनी शिक्षण के उद्देश्य पढ़ लेते हैं। जीवनी शिक्षण के उद्देश्य हैं मौन पठन द्वारा विषय वस्तु को आत्मसात करने में कुशलता, महान व्यक्तियों के चरित्र, स्वभाव व उनकी असाधारणता को समझने की कुशलता, उनके जीवन मूल्यों, आदर्शों, लक्ष्यों एवं सिद्धांतों का उल्लेख करने की कुशलता, अर्थग्रहण की दृष्टि से आवश्यक भाषिक तत्वों का सामान्य ज्ञान प्राप्त करने की कुशलता। अब बात करते हैं पत्र साहित्य शिक्षण के उद्देश्य। पत्र साहित्य शिक्षण के उद्देश्य हैं बच्चों को इस विधा में लिखे गए साहित्य की जानकारी प्रदान करना, अन्य विधाओं को इस विधा की तुलना करना, औपचारिक अनौपचारिक पत्रों से इस पत्र साहित्य को अलग करने की समझ भी विकसित करना, पत्र की भाषा शैली सहज, सरल और बातचीत परक होती है। इसकी पहचान विद्यार्थी, शिक्षकों व बच्चों को प्रदान करना। नेक्स्ट हमारा है एकांकी नाटक के उद्देश्य। तो एकांकी में निहित सौंदर्य तत्वों व भाव तत्वों का प्रकाशन करवाना, संवादों को उचित आरोह अवरोह के साथ प्रसंगानुकूल प्रस्तुत करने की कुशलता विकसित करना, मानवीय व्यवहार के विविध पक्षों से अवगत करवाना, अभिनय कौशल विकसित करना, एकांकी में निहित भाषिक सौंदर्य को समझने की क्षमता विकसित करना। नाटक या एकांकी की प्रमुख विशेषताएं क्या है, थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। तो इसमें संवाद होते हैं, हालांकि संवाद अन्य विधाओं में भी हो सकते हैं पर यहाँ इसकी अनिवार्यता नहीं रहती। दूसरा है, इसमें अभिनेता की अनिवार्यता रहती है, इसलिए जिस नाटक एकांकी की रंगमंच पर अभिनति नहीं किया जा सकता उसे सफल एकांकी नाटक नहीं कहा जा सकता। यानी कि जो नाटक है वो रंगमंच पर प्रस्तुत ना किया जा सके उसे सफल नाटक या सफल एकांकी नहीं कहेंगे। पुराने ज़माने में नाटक को देखा सुना जा, जा सकता था, इसलिए इसे दृश्य श्रव्य विधा के रूप में जाना जाता है। हालांकि आजकल इसका पठन भी किया जाता है। नेक्स्ट है, भरतमुनि के अनुसार किसी भी अवस्था के अनुकरण को नाटक कहते हैं, अतः छात्र छात्राओं के अनुकरण करने की स्वाभाविक वृत्ति को इससे पोषण मिलता है। नेक्स्ट है, नाटक एकांकी एवं रागात्मक रचना है। इसमें मानवीय भावों का प्रदर्शन बहुत प्रभावपूर्ण तरीके से होता है। नाटक पढ़ने या देखने से भावों का उद्देश्य बहुत तीव्र होता है। नेक्स्ट है यहाँ पर छंदमुक्त कविता क्या है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, छोटे छोटे क्वेश्चन जो हैं वेरी इंपॉर्टेंट हैं, जिनको टॉपिक्स के रूप में हमने यहाँ पर लिया है। कम से कम मैटर आपको दोस्तों इस यूनिट में पढ़ने को मिले, यही हमारा जो टारगेट रहता है। तो आपको वीडियो बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखना है, जिससे यूनिट जो है आपका कवर हो जाए। छंदमुक्त कविता अब यहाँ पर देख लेते हैं। छंदमुक्त कविता किसे कहते हैं। छोटे छोटे प्रश्नों के माध्यम से दोस्तों आपका ये यूनिट जो है कवर होने वाला है। और कविताएं यहाँ पर देख लेते हैं। छंदमुक्त कविता, तो कविताएं छंदोबद्ध भी हो सकती हैं और छंदमुक्त भी। मुक्त छंद की कविता में तुक का बंधन नहीं होता है, इसमें लय अंतर्निहित रहती है, पर मात्राओं या वर्गों के विन्यास की दृष्टि से छंद के नियमों का पालन नहीं किया जा सकता। मुक्त छंद की कविता भी एक बानगी। यहाँ पर देखिए मुक्त छंद की कविता की एक बानगी। चढ़ रही थी धूप गर्मियों के दिन, दिन का तमतमाता रूप, उठी झुलसी हुई लू, रुई ज्यों जलती हुई भू, गर्द चिनगी छा गई प्राय हुई दोपहर, वह तोड़ती पत्थर। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ये बानगी है। इस कविता में छंद के नियम के अनुसार पंक्तियां नहीं हैं, प्रत्येक पंक्ति में छंद अंतर्निहित है और लय निर्वाह किया गया है।
बाल साहित्य किस प्रकार का साहित्य है, ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। बाल साहित्य वह साहित्य है जो मुख्यतः कहानी, कविता, संवाद, एकांकी आदि विधाओं को आधार बनाकर बोधगम्य शब्दावली, सुगठित वाक्य विन्यास तथा रोचक शैली में प्रस्तुत किया गया हो। इस प्रकार के साहित्य में यह उपेक्षा रहती है कि वह साहित्य परंपरागत उद्देश्य उपदेशात्मकता के साथ साथ वैज्ञानिकता, तार्किकता, नवीनता, कल्पनाशीलता आदि भावबोधों से परिपूर्ण हो। नेक्स्ट है यहाँ पर मानव जीवन के रागात्मक अनुभवों की शब्दमयी व्यंजना को साहित्य कहते हैं। साहित्य जीवन की व्याख्या है। सत्य की साधना, सौंदर्यानुभूति, लोकमत की उदात्त भावना साहित्य के सनातन मूल्य हैं। तो बस दोस्तों यार आज की यूनिट में इतना ही। यही सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं दोस्तों जो आपके एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको आप दोस्तों अच्छे से याद कर लेंगे। और वीडियो का दोस्तों एक बार में आपको समझ में नहीं आया है तो आप दो चार बार रिपीट करके देख लेंगे, जिससे आपको अच्छे से यूनिट कवर हो जाएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब आपको ज़रूर से कर देना है और बेल आइकन भी प्रेस कर देना है। वीडियो को लाइक कर देना है, कमेंट भी करें और अपने सभी BSTC फ्रेंड्स में दोस्तों वीडियो को शेयर करें, जिससे उनको भी दोस्तों अपनी पढ़ाई में हेल्प हो।